Hello everyone, welcome back to Electric Nation. Ola electric next year अपना आईपीओ लेकर आ रही है, लेकिन उससे पहले भी अगर आप ola electric में अपने पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ये वीडियो एंड तक देखो। ola electric ईवी इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छा काम कर रही है। नो डाउट ये कंपनी आगे चल के बहुत ज़्यादा ग्रोथ करने वाली है। अगर इसमें कोई इन्वेस्टर अपने पैसे लगाता है तो वो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमाएगा। अगर आप भी ola electric में अपने पैसे लगाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इनडायरेक्टली ola electric में अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब इनडायरेक्टली से मेरा क्या मतलब है, चलो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ola ने हाल ही में अपनी दो इलेक्ट्रिक स्कूटर इंडिया में लॉन्च की है, Ola S one and S one pro. काफ़ी हद तक ola electric अपने स्कूटर्स को खुद ही बनाएगी, लेकिन कुछ कंपोनेंट्स के लिए ola electric दूसरी कंपनीज की मदद लेगी, जैसे कि गैब्रियल इंडिया लिमिटेड। ये कंपनी ola electric स्कूटर्स के लिए सस्पेंशन कंपोनेंट सप्लाई करेगी। इसके अलावा Gabriel India, TVS Ather Energy, Okinawa और अदर कई कंपनीज के लिए पहले से ही कंपोनेंट सप्लाई कर रही है। तो ola के इंडिया में जितनी भी इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल होने वाली है उसमें गैब्रियल इंडिया लिमिटेड अपना सस्पेंशन सेटअप सप्लाई करेगी। तो ola का बिजनेस ग्रो करेगा तो इस कंपनी का बिजनेस भी ग्रो ही करेगा। गैब्रियल इंडिया लिमिटेड पिछले एक साल में थर्टी परसेंट से ज़्यादा ग्रो करी है और आगे आने वाले टाइम पे तो ये और भी ग्रो करने वाली है। जो दूसरी कंपनी है जिन्होंने ola electric के साथ बिजनेस किया है वो है फीएम इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये कंपनी ola electric scooter के लिए headlamp, tail lamp, indicators, rear fender और मिरर्स की सप्लाई करेगी। तो ये सारे नेसेसरी कंपोनेंट्स हैं इलेक्ट्रिक स्कूटर में। तो ola की जितनी भी इलेक्ट्रिक स्कूटर होगी उसमें जो लाइट का डिपार्टमेंट है वो फीएम इंडस्ट्रीज सप्लाई करेगी। बात यहाँ पर एकदम स्ट्रेट लाइन सिंपल है। ola की इलेक्ट्रिक स्कूटर काफ़ी अच्छे नंबर्स में सेल होने वाली है और ये दोनों कंपनीज फीएम इंडस्ट्रीज और गैब्रियल इंडिया लिमिटेड, इन दोनों का बिजनेस भी ola electric स्कूटर के साथ बढ़ने वाला है। तो अगर आप इन दोनों कंपनीज में अपने पैसे इन्वेस्ट करते हो तो आप इनडायरेक्टली ola electric के ग्रोथ में पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो। बाकी यहाँ पे एक छोटा सा Disclaimer, ये वीडियो कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। हमारा काम है आपको सिर्फ इन्फॉर्मेशन देना। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपनी तरफ से प्रॉपर research जरूर कीजिए। तो ये था इनडायरेक्टली तरीका ola electric में अपने पैसे इन्वेस्ट करने के लिए। अगर आप डायरेक्टली ola electric में अपने पैसे इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसका भी तरीका है। अगर आप जानना चाहते हैं कैसे आप अभी के टाइम पे ola electric में अपने पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं तो मैंने पहले से ही एक डेडिकेटेड वीडियो बना दिया है, वो वीडियो आप ज़रूर देखिए। उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन पे और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ अब आपसे अपनी अगली वीडियो में।